नमस्कार सौगत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में और आज हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं यानि कि पढ़ाने जा रहे हैं SSE CGL 2020 का सेट है और MB Publication की बुक का सेट नमबर 6 जो की आज आप हमारे साथ सॉल्व करने वाले हैं चलिए आएए देखते हैं MB Publication की बुक को और मैं बता दूँ इसके पहले की MB की जो बुक है वो प्रिवियस यर के questions का collection होती है बहुत बहतरीन अंदाज में आप लोगों को बुक से जो है वो मैं यहाँ पर सॉल्व कराता हूँ तो चलिए देखते हैं बुक को कैसे solve करेंगे हम और एक एक question को detail में मैं बताता भी रहता हूँ आए उसी की तरफ चलते हैं अग्रसर होते हैं अगर हम सही बात करें तो सुद्ध हिंदी वाली बात करें तो चलिए देखते हैं क्या होगा question number one दिया गया है कि select the most appropriate option to substitute the underlined segment in the given sentence if no substitution is required select no substitution required यानि कि sentence improvement का question है और question number one क्या दिया गया है I asked Rahul that how far was his office from his home ठीक है सबसे पहले हम यह देखेंगे कि I asked दिया गया है और Rahul दिया गया है जब भी हम I asked Rahul यानि कि subject देखें, ask देखें, object देखें तो दिमाग में जरूर यह click होनी चाहिए बात कि जब भी हम direct से indirect बनाते हैं तो set to को ask में change करते हैं जब भी हम direct को indirect में बनाते हैं तो set to को किस में change करते हैं? ask में change करते हैं तो यह set to को ask में change किया गया है हाला कि जो हमें देखना है sentence improvement के question को देखना है फिर इससे जो additional चीजें जो हमें सीखनी है वो सीखेंगे सबसे पहले हम देखेंगे गलती क्या है इसमें गलती ये है कि जब भी direct से indirect बनाते हैं तो set to को asked में change किया और how far यहाँ पे question word है कितना दूर how far यहाँ पे क्या है question word है और आप ध्यान से देखिएगा कि question word अगर sentence में आ जाता है तो हम that नहीं लगाते हैं उसी question word को conjunction के तौर पे indirect sentence में use कर लिया जाता है तो सबसे बड़ी बात तो यहाँ पे होना क्या चाहिए? यहाँ पे होना चाहिए how far यहाँ होना क्या चाहिए? how far that नहीं लगना चाहिए option number A में that लगा दिया गया है यहाँ पर इसलिए यह गलत हो गया क्योंकि how far भी एक प्रकार का conjunction और that एक प्रकार का conjunction दोने एक साथ यूज नहीं होंगे option number B then लगा दिया गया है यह भी गलत हो गया option number c जो है वो यहाँ पर सही होगा क्योंकि यहाँ पर how for subject है वो how for conjunction हो गया यहाँ पर his office हो गया क्या subject और watch हो गई वर्व इसको दो तरीके से solve कर सकते हैं दूसरा तरीका मैं बताऊं अगर तो watch हुआ है ना तो watch किसके हिजाब से हुआ होगा is को watch में change किया गया होगा तो क्या होगा यहाँ पर is को watch में change किया गया होगा है ना यहाँ पर एक चीज सॉरी देखिए का that एक प्रकार का subordinate conjunction है और subordinate conjunction का एक rule होता है that का मतलब जब की होता है तो वो subordinate conjunction होता है subordinate conjunction का क्या rule होता है कि subordinate conjunction के पहले का sentence यदि past में है तो बाद वाला sentence भी past में होगा ठीक है तो इसलिए option number 1 में is दिया गया था ये गलत हो गया ठीक है then दिया गया है वैसे ही गलत है सब मिला करके that नहीं होगा how for एक प्रकार का conjunction का भी काम करेगा ठीक है जब भी direct same diet मनाते हैं तो question word ही conjunction का काम करने लगता है अगर sentence में question word दिया गया है तो इस इसाब से option number C जो है वो सही answer होगा ठीक है कुछ extra चीज़ें जो हमें देखनी है जो ससीक इंग्जाम में पूछी गई है वो पूछा गया है far further furtherest far ये far जो है वो adjective की एक प्रकार की degree होती है और वो है positive degree चीक है adjective की positive degree होती है far comparative degree होती है further और furtherest तो इसमें आपके S.S.C. में question पूछा गया वो मैं यहाँ पे आपको बताऊँगा ये प्राडवाई देखिएगा far ये क्या है far जो है वो एक प्रकार का क्या positive degree का adjective है comparative degree का adjective हो गया और furtherest superlative degree का adjective हो गया ठीक है further farthest ठीक है अच्छा एक होता है far इसकी comparative degree further होती है ठीक है और superlative degree furtherest होती है फार फार्दर फार्दरिस्ट होती है अब एक चीज देखनी है यहाँ पर ध्यान दीजिएगा यह जो एफ ए आर फार्दर है और यह फ्यू आर फार्दर है इसमें अंदर होता है यह जो एफ ए आर फार्दर है इसका मतलब होता है दूरी में आगे इसका मतलब होता है दूरी में आगे दूरी में अगर कोई ज़्यादा दूर है तो हम यूज करते हैं फार्दर का ठीक है और अगर वो डिस्टेंस जो अगर क्रम में आगे की बात की जाए तो हम फार्दर का यूज करते हैं ठीक है जैसे अगर हम कोई copy लिये हैं हम यह देखिए और इसमें हमने एक page पलटा और हमने क्या कहा further page यानि कि F U R T H E R any further question कोई अगला question आपके पास है तो अगर हम cram की बात करें तो हम further का यूज करते हैं further का यूज करते हैं वो SSC CGL 2017 में पूछा गया है फ्रॉम पटना देन चंडिगर देल ही इस further from पटना देन चंडिगर जैपुर इस ठीक है यह आपके कौन से year में पूछा गया है पूरी detail के साथ बताऊंगा पहले मैं देख लूँ जैपुर जो है further from यहां दूरी की बात कर रहा है तो यहां यू आर की जगह हम अगर far कर दें तो यह question सही हो जाएगा अब यह आप पूछोगे कि भई यह क्यों बता रहे हूं आप यह वाला example ही क्यों दिया आपने तो मेरे भाई मेरे दोस्त मैंने यह example इसलिए दिया क्योंकि यह जो further है यह वो पूछा गया है आपका SSC CGL 2017 में तो आप CGL की CHSL की जो भी तयारी कर रहे हो SSC CGL 2017 MB Publication की book open कीजिए set number 9 open कीजिएगा question number 2 set number 9 में आपको question number 2 मिल जाएगा jay police further from पतना दें चंडिगर यहाँ पे far की जगह error मान लिया था यह few are दे करके error पूछ लिया था तो आप जानेंगे कि यहाँ पर दूरी की बात कर रहा है जैपूर पटना चंडिगर दूरी की बात कर रहा है और हम further का यूज करेंगी ना कि further का यूज करेंगे यह question पूछा गया तो आपका हमसे पढ़ने से एक यह बहुत बड़ा फायदा होगा कि आपको मैं ऐसे याद दिलाता रहूँगा कि यह question यहाँ पूछा गया है एक question का सिर्फ answer बता करके आगे बढ़ने वाला काम मेरा नहीं है ठीक है ना? चलिए आगे देखते हैं आगे में क्या देखना है हाँ तो आप लोग इस तरह से यह question समझ में आगया कैसे करना है में further, furtherest और far अगर comparative अचा यह चीज़ें हो गई next question की तरफ चलते हैं ठीक है और next question क्या है next question से पहले मैं बता दूँ कि आप लोग exam के तैयारी बहतरीन अंदाज में करते रहें क्योंकि exam है आप लोगों का 2023 में आपको selection लेना है आपने अपने आपको अपने आप से द्रिण निष्चे किया होगा कि मुझे selection लेना है तो आप selection लेने के लिए पढ़ाई continue करें previous year question paper ज्यादा solve करें क्योंकि यहां से आपके जो question सही होने की possibility है वो बढ़ेगी probability है वो बढ़ेगी क्यों बढ़ेगी क्योंकि दीरे दीरे आप जब previous year questions लगाएंगे तो अपने आप exam में हुब हुब वैसे ही questions पूछे जाते हैं चाहूंगा तो बस बाते नहीं करनी है रात में आपको रात में हो या दिन में हो पढ़ाई करनी है तो आईए देखते हैं दूसरे question की तरफ बढ़ते हैं दूसरा question क्या है यहाँ पर देखिएगा दिया गया है my new years क्या my new years dash मेरे नए साल का क्या is to think positive always मेरे नए साल में हमने ऐसा क्या किया है क्या चीज मैं करने जा रहा हूँ to think positive सोचते रहने का हमेशा repetition आप दोहरा रहे हैं कि मैं positive सोचेंगे positive सोचेंगे repetition resolution अपने द्रण निश्चे किया है मेरे new year का मैंने द्रण निश्चे किया है नए साल में एक अपने आप से वादा किया है ठीक है अपने आप से खुद से वादा किया है कि मैं positive सोचूंगा positive रहूँगा positive लोगों के साथ रहूँगा ठीक है तो एक तरीके का resolution होगा confession का मतलब पता है क्या होता है भाई confess करने का मतलब कि आपने कि कोई crime कर दिया उसको कबूल कर रहा है ठीक है तो नए साल में आप crime कुबूल नहीं करने जाओगे आसा करते हैं कि हमारे subscribers इतने हैं वो बहुत अच्छे हैं वो इन सब मामलों में involved नहीं होते हैं ठीक है तो यहाँ पर confess नहीं होगा confession का मतलब एक ऐसा statement जिसमें आप crime को कुबूल कर रहे हैं ठीक है confess का मतलब किसी अपराद को सुईकार करना है ना celebration celebrate करते हैं new year celebrate किया होगा किसी का birthday celebrate किया होगा Valentine day celebrate किया होगा ब्ला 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 अलग अलग चीज़े हैं ठीक है ना next हम देखते हैं इसमें और चीज़ें जब celebration की बात आ गई है तो आप किसी को congratulation बोलते होगे न तो उससे related कुछ exam में पूछे जाते हैं कुछ बातें पूछी जाती है congratulation के साथ कौन सा preposition लगता है congratulation somebody on something होता है किसी को किसी चीज़ के लिए बधाई देना कि बधाई हो आपकी जॉब लग गई है बधाई हो आप पापा बन गया है बधाई हो आप फला कोई भी चीज बधाई हो आपकी जॉब लग गई है सबसे बड़ी बात तो यही है अभी आप लोगों के लिए जॉब लगने वाली चीक है तो congratulate कर रहे हैं आप congratulate somebody on something congratulate somebody on something होता है चीक है ना new year की बात आई तो मैंने बता दिया महाँ पर तो आपको हर जगा ग्यान की बातें मिलेंगी ज़रूर ठीक है इस तरीके से अच्छा think positive always आ गया ना तो मैं think से related कुछ चीजें बताने जा रहा हूं आप लोगों को देखिएगा एक होता है think back to एक think back to और इसी का पोजिट होता है think ahead to यह दोनों question जो है वो पूछे जाते हैं दो phrasal work एक think back to एक think ahead to think back to का मतलब क्या होता है आप किसी past की चीजों के बारे में सोच रहे हैं आपके साथ कोई ऐसी घटना past में घटित हो गई है जिसके बारे में आप बैठे हुए सोच रहे हैं आप कहीं पर जा रहे हैं suppose जिक है कहीं जा रहे हैं किसी park में आप गए और seat park बैठ गए और बोले कि यहीं मैं काफी दिन पहले बैठ करके बात किया करता था इस तरीके की बात तो मेरा मतलब यह है कि यहां think back to कर रहे हैं think back to का मतलब past की चीजों को याद करना बैठ गए और पुराने दोस्तों को याद कर रहे हैं कि यहां मैं जमा हुआ करती थी ऐसा करता था वैसा करता था ठीक है think ahead to का मतलब आफ future के बारे में plan कर रहे हैं ठीक है future के बारे में plan कर रहे हैं कि हम अगर मेरी job लग जाएगी तो मम्मी पापा को मैं क्या gift दूँगा कौन से hotel में ले जाकर के सबसे महेंगे वाले hotel में ले जाकर के party करूँगा celebrate करूँगा यह सारी बात बताने के लिए थिंक ahead to यानि कि future के बारे में plan करने के लिए थिंक ahead to का यूज करते हैं और think back to का यूज होता है क्या past की चीजों के बारे में बात करना कि मैं यहीं बैठ कर उसके बाहों में वाहें डाल करके बाते किया करता था ठीक है चलिए फिलहाल हम question no.3 क्या है देखिएगा इसको मैं तो बड़ा कर देता हूँ आप तो ज्यादा सही दिखाए जगा आपको question no.3 क्या है is the door closed alka set tarun alka ने tarun से कहा कि क्या door बंद हो गया है अब देखिएगा इसमें कुछ आपको ज्यादा करना नहीं होता है आपको करना क्या है कुछ नहीं जब भी डारेक्ट से इंडारेक्ट बनाए तो एक ब्रम्भ वाक के सुन लीजिए जो भी helping वर्व लिखिए उसका past धूड़िए इज है न तो इज का past वाज यहां नहीं दिया गया है कलत कर दिजिए बहुत ज्यादा इन सब चीजों के चक्रों में मत पढ़िएगा present indefinite का past indefinite हो जाता है present perfect का past perfect हो जाता है फलाना धमा का यह दुनिया बर का जमेला ठीक है आप यह देखिए इज एम आर को वाज या वर कीजिए हैज को हैड कीजिए हैव को हैड कीजिए ठीक है past indefinite है तो past indefinite का past past perfect होता है concept को समझ यह वास concept को समझ यह ठीक है न तो देखिए यहां पड़ क्या हो जाएका इस द्च्टलो देखिए वाज कहां लिखा गया है वाज तो भी में भी नहीं लिखा गया what see me भी नहीं लिखा गया भ Finnish आप जाओ आटो चुट्टी लौ शलो निकलो यहांはは बत्ली गली से औपतली गली से निकलते ही हमारा D वाला OPTION से ँगा वाज इजकी का वाज देख्थे और अशर लगा इह आगे तो इजके अगे संगा वाज इस का वाज देख्था, वाज ढूटा और OPTION मारा, थिक है? आगे बढ़ा, यह करना है आपको आगे है? आगे देखते हैं अगला क्या question दिया गया है अगला question दिया गया है question number four की बात कर रहे हैं question number four मैं बताने जा रहा हूँ a place in a large institution for care of those who are ill एक ऐसी जगह जहां उन लोगों की देख भाल कर परवा की जाती है खासा ख्याल रखा जाता है जो बीमार है जो बीमार है उनका ख्याल लखा जाता है वो ऐसी जगह कौन सी है तो मैं एक बात बता दूँ की hangar, hostel, ठीक है इनफर्मरी और क्या dormitory इनफर्मरी होगा इनफर्मरी एक hospital को बोलते है और इनफर्मरी इनफर्म से बना हुआ है तो आईए हम इनफर्म के बारे में पहले जान लेते है इनफर्म है क्या तो देखिए अगा इनफर्म का मतलब होता है कमजोर इनफर्म का मतलब होता है very weak ठीक है इनफर्म का मतलब होता है कमजोर इनफर्म से ही बना है इनफर्मरी जहां कमजोर लोगों को बुढ़े लोगों को जवान लोग भी कमजोर हो सकते हैं बुढ़े लोग बुढ़ापे की वज़ा से कमजोर हो सकते हैं जवान लोग अपनी बिमारी के वज़ा से कमजोर हो सकते हैं तो दोनों तरह की कमजोरी की बात की जा रही है वहाँ पर infirm होगा एक infirmary का मतलब होता है hospital और एक होता है infirmity देखिए गतीनों वर्ड देखिए infirmity infirmity का मतलब होता है weakness कमजोरी ठीक है तो infirm कमजोर होने की बात की जा रही है infirmity hospital होता infirmary hospital होता है जहां कमजोर लोग, बोड़े लोग सब मिला करके मरीज लोगों को रखा जाता है ठीक है next question पर चलते हैं तो यहाँ पर एक ऐसा जहाँ पर बीमार लोगों की देख भाल की जाएगी वो infirmary होगा ठीक है अगर hanger आ गया है तो हम hang से related कुछ चीजें देख लेते हैं जो अससी पूछती है वो है hang वो है hang इसकी second form होती है hang और third form होती है hang इसका मतलब होता है किसी चीज को लटका देना चाहे आप अपना कपड़ा ले जाकर के hanger उपर खोटी पर लटका देते हैं बोलते हैं खोटी पर लटका दो भईया तो वो hang होता है लटकाना और यह होता है फांसी पर लटका दो भईया और यू देखिए इसी तरीके से याद कैसे होगा जो यू यंजी होता है उसमें यू जो है वो कोट लटकाने के लिए ही बना हुआ है ठीक है यह कोई कपड़ा लटकाने के लिए बना हुआ है कोई ऐसे हुक बना लीजिए ये यू यह यू यह यू यंजी है और ये हुक है यहाँ पर कोई चीज लटकाई जाती है, जैसे कि कोई कपड़ा लटका दिये, कोई पैंट सर्ड, कुछ भी लटका दिये. U की आकार का है, उसका मतलब किसी सामान को लटकाना, किसी सीनरी को यहाँ पर लटका दिये, वो हंग होगा. उसका मतलब क्या होता है, उसका मतलब होता है आपका, किसी चीज को, किसी चीज को मैं कह रहाँ, उसका मतलब होता है फासी पर लटका दिये न, बढ़ते हैं आगे और चलते हैं, next question की तरफ. लेकिन आप अगर लगातार बने रहेंगे तो आप नॉलेज नॉलेज वान हो जाएंगे यहां क्या लिखा हो है इसमें वर्ब क्या है पैसिब बनाना है न तो जब भी पैसिब बनाना हो तो आप ध्यान रखिए पैसिब वाहस का मतलब ही होता है बी वर्ब बी और प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म इसी को passive बोलते हैं यहां helping सिर्फ verb देखिए और जो verb हो उसको B plus verb की third form में change कर दीजिए help है ना तो help के लिए लिखिए B और help की third form क्या होती है helped तो be helped देखिए कहां लिखा है बहुचा दिमाग मत लगाए दिमाग खर्चा कहीं और कीजिए ठीक है सिर्फ enjoy करते जाएं है और सवाल को लगाते जाएं help को be helped दे लिखिए be helped कहां दिया है पहले बाले में helping दे दिया चलो हटो फुटलो be helped यहां दिया है be helped यही सही हो जाएगा being helped दे दिया ना गलत हो गया हम तो be helped की तलास में थे और जिसकी तलास में थे वो ही हमें मिल गई वो ही हमें मिल गया और वो हम तलास कर रहे थे बी हल्प डिट की बी हल्प आप्सन नमबर बी में दिया गया है question number next की तरफ बढ़ते है question number next देखते है let का मतलब होता है किसी चीज़ को अनुमती देना let एक परकार की वर्व होती है ठीक है कुछ word ऐसे होते हैं जिनकी तीनों form सेम होती है वो भी मैं देख लेता हूँ यहाँ पर मैं बता ही देता हूँ देखिए let की तीनों form सेम होती है let, let और let होता है ठीक है set की तीनों form सेम होती है set, set, set होता है life set है, है न, for cost, एक मेरा, हाँ, for cost, telecast और cost, इन तीनों की, तीनों form same होती है, ठिक है, एक है, तीनों form same, spread की देख लिजे, spread की भी तीनों form same होती है, spread की भी तीनो form सेम होती है ठीक है put की भी तीनो form सेम होती है cut की भी तीनो form सेम होती है bid की भी तीनो form सेम होती है ठीक है तो इस तरीके से इन सब की तीनो form सेम होती है जिनको आपको जानना जरूरी है quit की भी तीनो form सेम होती है thirst की भी तीनो form सेम होती है तो यह सब जानिए, यह सब समझी है, इन चीजों को देखिए और यह देखने को मिलेगा हमारे प्यारे यूट्यूब चैनल में आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेस्चन पर अगला क्वेस्चन क्या दिया गया है, देखिए यहाँ पर प्रोफेस्टनल दिलेमा यह सब आप आसानी से कर सकते हैं डिलेमा में डी आई डबल एल नहीं होगा, एल होता है, सिंगल एल होता है यही गलती, आपसे नमबर बीस है इसको तो हम तुरंट ऐसे ही बता के आगे बढ़ जा रहे हैं और आगे बढ़ते ही आगे है आपका question number 7, magnificent magnificent का मतलब होता है सांदार magnificent का क्या मतलब होता है, सांदार, ठीक है? तो देखो भाई, magnificent का मतलब सांदार होता है तो यहाँ पर लिखना क्या है, antonium लिखना है antonium belong सब्द लिखना है तो सांदार का क्या हो जाएगा क्या modest होगा modest का मतलब क्या होता है modest का मतलब होता है modest का मतलब क्या होता है modest का मतलब होता है कोई चीज नम रहे उसे modest बोल देते है mighty का मतलब होता है बहुत सक्तिसाली appolent दिया गया है grandiose दिया गया तो इस तरीके से हमें देखना है कि इसका क्या होगा magnificent का मतलब मैंने बता दिया क्या होता है magnificent का मतलब सांदार होता है तो इसका opposite क्या modest होगा आप बताईएगा क्या modest होगा comment करके जरूर बता है magnificent का मतलब अगर सांदार होता है तो उसे related कुछ word मैं बता दू पहली बात तो Magnificent Magnificent का मतलब सांदार होता है दूसरा और पिसका मतलब सांदार होता है मेरे भाई और मतलब होता है सांदार X की साइट ठीक है Stupendous इसका मतलब सांदार होता है Stupendous का मतलब सांदार होता है Splendid इसका मतलब सांदार होता है याद कैसे करेंगे बहुत आसान तरीका है X की साइट आपके X की साइट कैसी थी बहुत जादा सांदार थी बहुत अच्छी X थी आपकी छोड़ करके आपको चली गई ठीक है आप उसके बारे में Think Ahead 2 करते थे उसके बारे में फ्यूचर के प्लान बनाते थे बच्चों के नाम सोच लेते थे उसके बाद भी छोड़ के चली गई तो वो X की साइट X की साइट का मतलब सांदार Think Ahead 2 का मतलब फ्यूचर के बारे में प्लान करना इस्टुपेंडस एक स्टुडेंट ने प्यान प्याई दस रुपय का इस्टुडेंट ने प्यान प्यान प्याई दस रूपय का याद कर सकते हैं उस तरीके से याद कीये X की SIAT आप की बहुत जादाव थी क्या बात है वई आगे बढ़ते हैं अगला कॉस्टिन देख लेते हैं देखियेगा, slack दिया गया, slack का मतलब लापरवा होता है, लापरवा, keen कीन का मतलब उत्सु, keen के साथ हम on preposition का यूज करते हैं, ठीकि, आज preposition बहुत बहतरीन तरीके से बताएंगे, आगे मिलने वाला है, कीन के साथ on preposition का यूज़ करते हैं यदि slack का sign o लिखना है slack का मतलब लापरवा होता है तो इसका हो जाएगा careless careless का मतलब लापरवा lively lively का मतलब इंदम सजीव, जीवन्द चीक है उसके लिए lively का यूज़ करेंगे हम देख लेते हैं कुछ चीजे इससे related कीनान का मतलब उत्सुख होना किसी चीज के बारे में आप उत्सुख है कि कोई चीज अच्छा होने वाला है तो उत्सुख होना कीनान होता है ठीक है तो चलिए पहले हम यहाँ देख लें क्या बताने हाँ केरलेस हो गया केर से related में कुछ चीजें बता दूँ आप लोगों को यहाँ से एक मीनट बजा केर केर ठीक है केर फॉर या अबाउट होता है यह सीजियल एससी 2016 में पूछा गया केर अबाउट या फॉर का मतलब किसी की परवाह करना केर फ्री यह आपका सीजियल में पूछा गया यह भी केर फ्री और केर फुल केर फ्री का मतलब क्या होता है केर फ्री का मतलब आप बच्चे केर फ्री होते हैं चिंता मुक्त होते हैं किसी भी तरीके की future की टेंसन ना घर की टेंसन ना कमाई धमाई की टेंसन बेरुजगारी किसी टेंशन ठीक है किसी भी नग गल्फ्रेंड वाप्रेंड के टेंशन कोई टेंशन नहीं होती है वच्चों को छोटे वो केर फ्री होते हैं केरफुल का मतलब साउधान और केरलेस में बताने वाला थे आपे केरलेस का मतलब आप बहुत ज़्यादा लापरवा हो तो इसके लिए हम केरलेस का यूज़ करेंगी ठीक है यह हो गया आपका केरफ्री केरलेस और मैं बता दूँ अगर टेक केर आफ टेक केर आफ का मतलब देखभाल करना और इसके लिए एक वर्ड और यूज होता है एक मिनुट में उपर कर देता हूँ टेक केर आफ से रिलेटर एक वर्ड और यूज होता है लुक इंटू लुक इंटू का भी मतलब देखभाल करना होता है look after का मतलब होता है sorry look into का मतलब देख भाल नहीं गल्ती गल्ती होगे भी है look into का मतलब होता है जाच परताल करना look into का मतलब होता है probe into probe के साथ भी into अई यूज होता है वहाई इसलिए में बता रहा हूँ probe into inquired into look after का मतलब होता है किसी की देख वाल करना ठीक है लुक आट का मतलब होता है किसी को देखना है ना आगे देखो तुम मुझे देखकर मुस्कुराती रहो मैं तुम्हें देखकर गीत गाता रहूं ठीक है वहाँ पर क्या है लुक आट का युज होगा आगे देखते हैं माक्स जब को सवाल करेंगे इंस्पेक्ट करेंगे कोई गरबड़ी हो गई है उसके बारे में यह एनलेसिस करेंगे तो आप जानते हैं एमलेसिस एक्जाम का हर बार होता ही है वीडियो बनती है यूट्यूब पे तो analysis होगा इसमें कोई जानने वाली ब्रात नहीं और अभी-अभी हमने बताया और अभी हमने क्या बताया कि probe के साथ into का use करते हैं look into, probe into, inquired into, जाच परताल करना look into, probe into, inquired into, जाच परताल करना इतनी चीज़ होगे, question number हम पहुंच गया है, 9 पर, next देखते हैं समझ में तो आ रही है ना, भाई, समझ में आनी चाहिए हाँ, यह आ गया क्या यहाँ पर, marks आया ना, कभी भी passing mark नहीं होता है ना, आयाक सी गलती कर दीजेगा, तो फिर कहां से काम चलेगा, passing mark नहीं होता कभी भी होता क्या, pass mark होता है, ठीक है, कभी भी passing mark नहीं होता है, ध्यान दीजेगा इसे, next देखते है superfluous words में पढ़ाया जाता है, आगे देखते है, question number 10 question number 10 क्या है, राम ray putte it, अभी अभी बताएं वह, darum put put cut cut cut, for cost forecast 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 for cost, तीनो form से मुती है, let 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 bid bid bid, है ना, henna thash, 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 spread means फैलाना इसकी भी तीनो form से मुती है, spread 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 quit means छोड़ करके चले जाना, quit quit, quit, Q, U, I, T quit, है ना, इसकी भी तीनों form से मुती है तो इन सभी की तीनों फॉर्म सेम होती है नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तो यहाँ पे put it नहीं होगा put होगा क्या होगा रमन के बाद put put the vegetables in the frying pan and after adding अफटर एक प्रकार का preposition है और preposition के बाद adding वर्व की ing फॉर्म यूज़ होगी है यहाँ पे put it नहीं होगा put होगा असान सा question था next correctly spent word यह आप बताएंगे हम question number 12 की तरफ चलते हैं question number 12 हाजिर हो आ गया हाजिर हो गया चले देखते हैं समझ में आये तो वीडियो लाइक कर दीजेगा भी या the recruiters और सेर जरूर कर दीजेगा the recruit भूल गया थे यार बताने के लिए आप लोगो को कि सेर कर दीजेगा the recruiters were pleased to john's domain with knowledge and personality बहुत बहतरीन ग्यान देने वाला हूँ इस सब question में है क्या recruiters subject है और recruiters noun है और noun है तो इसके पहले article लगा हुआ है article दा और यह so कर रहा है कि आगे noun लिखा गया है ठीक है क्योंकि article जो है वो noun के पहले आता है recruiters चुकि plural noun है subject का का काम कर रहा है तो plural verb आएगी और यहाँ आएगा वर pleased और pleased के साथ खुस होने के लिए with का यूज होता है pleased with आप किसी के साथ खुस है आप अपने परिवार के साथ खुस है तो आप pleased with का यूज करेंगे pleased with मैं बता रहा हूँ उसे ध्यान पूर्वक सुन लिजेगा pleased with होता है pleased with तो मैं बता दूँ की और किस के किस के साथ with का यूज होता है ठीक है वह या आईए देखते हैं pleased with pleased with के बाद आप किस के साथ with का यूज करेंगे filled with किसी चीज से भरा हुआ होना 2017 CGL में CPU में पूछागे filled with into with किसी को किसी चीज के साथ नवाजना avoid देना वो endo with होता है endo with का मतलब होता है जन्म से किसी प्रतिभाका होना अगर आपके साथ जन्म से कोई टैलेंट है चीक है कहते ना कि हमारे अंदर टैलेंट जो हो कूट कूट कर भरा हुआ था लेकिन बच्पन में इतना कूट दिया गया है कि अब दिखाई नहीं पड़ता है endo with का यूज करेंगे चीक है आगे देखते है team with with का यूज होता है overwhelmed with overwhelmed with का मतलब होता है बहुत ज़्यादा खुस हो जाना loaded with किसी चीज से load होना उसके लिए हम with का यूज करेंगे infest with का यूज होता है infest with का मतलब होता है घानिकारक जीवानों से भरा हुआ होना ठीक है तो मैंने बताया ना कि इतने चीजों के साब 1,2,3,4,5,6,7 के साथ तो विदगयूज आपने पढ़ लिया प्लीज के साथ ऐसे पढ़िए एक क्वेस्चन मिले तो उसे 10 क्वेस्चन जानने की कोसिस कीजिए ठीक है MB की बुक लगाने का यही फायदा होता है तो समझ में आ गया होगा आप लोगों को ठीक है Domain of Knowledge and Personality Knowledge एक प्रकार का Uncountable Noun होता है ध्यान दीजियेगा Knowledge एक प्रकार का Uncountable Noun होता है एक बार S.S.C. ने Research के बारे में पूछ लिया था तो research भी एक प्रकार का uncountable noun होता है research लिख दिया था गलत हो गया था बैया 2018 में SSC में पूँच लिया था साधी steno में पूँचा गया था इसी के साथ हम at the 11th hour अंतिम छण पर आप किसी से विदा ले रहे हैं अंतिम छण पर at the 11th hour वो मन बना चुके थे दूर जाने का हमें लगा हमें मनाना नहीं आता ठीक है at the 11th hour का मतलब हो गया कि अंतिम छण पर एकदम अंतिम समय में at the very last minute at the very last minute at the 11th hour का मतलब 11 बज़े नहीं 11 बज़े दिन में रात में नहीं आधी रात के पहले नहीं at the very last minute होगा next देखते हैं question अगले question पर आते हैं अगला question कहां है next question देख लेते हैं question number 14 सवाल number 14 question number 14 देखिए क्या है जब भी आपको jumbled sentence हो और उसे solve करना हो आईए हम देखते हैं पहले option देखिए c से start है, a से start है b से start है और c से start है तो यानि कि a, b, c से start है तो d के बारे में बहुत ज़्यादा समझ के परिसान नहीं होना है तो पहले c पढ़ लीजिए क्योंकि दो में c से start है last Sunday पिछले Sunday क्या हुआ I return home late at night मैं घर लोटा बहुत देर में और जब देर में लोटा तो I was shocked to find my house unlocked तो मैंने देखा कि अरे ये तो रूम जो है वो unlocked ताला टुटा हुआ है I ran inside in fear मैं गया घर में विया मैं गया दर के दर से दर के मारे घर में जैसे गुसा तो देखा कि मेरे मेरा घर तो लूट लिया गया यानि कि ध्याक ध्यान दीजे एक connection मिल गया न कि घर पहुचा तो ताला टुटा देखा और ताला टुटा देखा तब मुझे डर आया यानि कि A ताला टुट गया shocked हुआ क्या देखकर to find my house unlocked unlocked देखकर के shocked हो गया बहुँ ज़्यादा आचमबा हो गया फिर मैंने I ran inside in fear तो मैंने घर के अंदर गुसा मैं घर के अंदर गुसा और देखा कि घर लूट लिया गया A के बाद D आयेगा A के बाद D option number A में क्या दिया गया है D के बाद D दिया गया है गलत हो गया A के बाद D सिर्फ देखो A के बाद D आयेगा ये अलग-अलग दे दिया गया A के बाद D एक छोड पे A के बाद D यहां भी नहीं दिया गया सिर्फ A के बाद D D में दिया गया मुझके लिए एक मिनट का question ऐसे link करना है किसी एक को पकड़ लेना है और लगाते चले जाना है आगे देखते है question number 15 adjust करना बहुत बड़ी बात होती है लड़कियों के लिए कि मैके में जाओगी तो तुम्हें adjust करना पड़ेगा है न adjust का मतलब होता है adjust करना adapt adopt का मतलब होता है परिस्थितियों के अनुसूर अनुकूल अपने आपको ढ़लना और adopt के साथ हम two preposition का use करते हैं एससी में पूँचा जाता है हमने हजार बार बताया है ठीक है जितने लोग पहले वीडियो देख रहे हैं जो नए देख रहे हैं पुरानी वीडियो जरूर देख लें आईए देखते हैं adopt adjust का मतलब adopt sign ओ पूँचा गया था हो गया हम कुछ adopt से related बाते देखेंगे जो मैं हर वीडियो में अपने बताता भी रहता हूँ और आईए देखते हैं क्या हूँ फिर से पढ़ लीजे एक होता है adopt adopt का मतलब होता है बहुत ज़्यादा निपुढ हो न adopt in या at किसी चीज में बहुत ज़्यादा आप निपुढ है बहुत ज़्यादा पारंगत है उसके लिए मैं adopt का यूज़ करेंगे adopt adopt का मतलब होता है परिस्थितियों के अनुकूल अपने आपको डालना होगा वहाँ में adopt to का यूज़ करते है तो एक adapt होता है के adapt होता है और एक होता है adopt ये adopt जो है वो गोद लेना होता है या किसी की विचार को follow करना होता है ठीक है? उसके लिए यूज़ करते है फिलाल हम देखते हैं आगे question number 16 क्या दिया गया है? एक group of stars तारो का समूँ constellation होगा congregation का मतब सभा होती है और astronomy आप लोग जानते हैं astronomy खगोल विज्यान और astrology बविश सेवाडी वाला है next देखते हैं एमंग implied science ये sentence improvement है among implied science medicine is no medicine is one which have given man some power over death सिर्फ underline वाले part को देखना है और question को लगा देना है लगा लीजिए दिक्कत क्या है? which एक प्रकार का relative pronoun है? क्योंकि इसके बाद वर्व आई है which एक प्रकार का conjunction होता अगर इसके बाद subject प्लस वर्व आती जब भी who हुआ which हुआ इन सब के बाद इनका मतलब निकले जो और इनके बाद वर्व आजाए तो यह relative pronoun होता है तो relative pronoun के बाद आने वाली वर्व किसके according आती है? अपने antecedent के according आती है यानि कि वर्व one के according आएगी और one मतलब singular और singular के लिए हम have का नहीं has का यूज़ करते हैं ठीक है? तो देखते हैं has दिया गया है यहाँ पर लेकिन पहले question पर भी तो जाज़ा करेंगे ऐसे थोड़ी जाने देंगे one which gave past में दे दिया गया ना लेकिन इसके पहले वाला जो sentence है वो is लिखा गया है इसके पहले is लिखा गया है और is भी बता रहा है जो sentence चलना है वो present to present चलना है तो जब present to present sentence चलना है तो पहले present तो बाद में present रखो ना है past कहें कर रहे हो पगला गये हो क्या past नहीं करना है गलत हो गया, no substitution required नहीं होगा तो have नहीं होगा one के according which एक परकार का relative pronoun है relative pronoun के बाद आने वाली वर्व अपने antistant के according आती हो और has option सही हो जाएगा आर गलत हो जाएगा क्योंकि ये भी plural हो गया है ठीक है one which आर नहीं आगे कुछ और होना चाहिए था singular होना चाहिए था हाला कि होता तो भी गलत होता एस टीम एस टॉर्म इने टीकप एक मिनट इसका मतलब हो जाएगा कि कोई छोटी सी बात है उसमें हंगामा खड़ा कर देना पीछे दिया गया हैं भी के ठीक है ना तो lot of us बहुत ज़्यादा हंगामा खड़ा कर देना that will soon be forgotten जिसे बहुत जल्दी भुला जिया जाएगा ठीक है चोटी सी बात है उसमें बहुत ज्यादा हंगामा खड़ा कर देना डिसरेंजिंग ने कटलेरी को डिसरेंज कर देना नहीं होगा सटन इस्टार्मिनेटी टाइम चारपीते टाइम इस्टार्म आगे आधी आगई नहीं एक ऐसा ऐसी बात जिसके लिए जो बहुत ज्यादा important नहीं है लेकिन फर्जी में उस बात को बढ़ाय जा रहे है ठीक है आगे देखते है जंबल्ड sentence question number 19 question number 19 का answer आप लोग बताएंगे इसे comment करके बताएगा भई अगर नहीं आएगा next वीडियो में मैं पहले इसी को बताऊंगा ठीक है अगला देखते है question number 20 hazard hazard का मतलब क्या होता है hazardous का मतलब होता है क्या hazardous का मतलब होता है खतरनाक hazard मिस खतरनाक से रेटर हो जागा ज्यान दीजेगा endo याद करना है safety हो जाएगा risk तो आप जानते हैं risk के बाद अगर वर्व आती है न तो वर्व की आई अजी फार्म यूज़ होती है अगर risk के बाद वर्व आती है तो grammar का rule के यह कहता है कि mind busy risk enjoy deny avoid postpone इन सब के बाद वर्व की आई अजी फार्म का यूज़ होता है यदि वर्व आती है तो हजार्ड का मतलब हो जाएगा बहुँ ज्यादा खतरनाक की बात की जा रही है और safety हो जाएगा यहाँ पे peril का मतलब भी खतरनाक होता है perilous, precarious, dangerous perilous, precarious, dangerous hazardous, हजार हजार रुपए के 10 नोट आपको कोई दे दिया हजार का नोट तो बंद हो गया तो खतरनाक हो गया ना वहीं बात याद करो ऐसे याद करो जो कभी भोले ना अगले पे आते हैं अगला क्या है? question number 21 question number 21 से आगया आपका क्या? question number 21 से आगया आपका closest closest में बहुत लोग परेसान रहते हैं ठीक है? close chest में परेसान मत रहिएगा आज से यहां से closer जब पढ़ाया जाएगा तो काफी चीज़ें clear हो जाएंगे ठीक है? next देखते हैं everything in भोटान भोटान में जो हर चीज़ है वो chemical free है ठीक है? एक सारी के साथ सुरुगात करते है closest की कि जब से मैंने देखा है खिड़गी का परदा एक तरफ सारी दुनिया एक तरफ है ने उसका कमरा एक तरफ है बागी दुनिया एक तरफ everything in भोटान is chemical free भोटान में जो हर चीज़ है वो chemical free है all fruits and vegetables are desks originally organically sorry vegetables और fruits जो है वो क्या है? R जो है वो verb B की form है इसको मुझे थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा नहीं तो दोनों दिखेगा नहीं सामजस से बैठाना है है यहां पर है ना देखिएगा R जो है वो verb B की form है अब आपको answer दिखने लगा होगा जिन्दिगी में बड़ी समस्या है और उसको निजात पाने के लिए हर संभू अपने कोशिश करते रहना चाहिए everything is भूटान is chemical free फिर chemical free है हर चीज भूटान में all fruits and vegetables are dash originically R का क्या है R एक प्रकार का वर्ब B की form है और वर्ब B is M R वाजवर यह वर्ब B होती है ध्यान दीजेगा वर्ब B के बाद या तो ING form आती है या तो वर्ब की third form आती है जिसे EJMR के बाद या तो ING आएगी तो वो active voice में होगा लेकिन EJMR के बाद जो वर्ब की third form आजएगी तो वो passive voice में हो जाएगा दो ही चीज आती है पाकि कुछ नहीं आ जाएगा दुनिया का चाहे जो हें तेना जाएगा तो grow जो है वोर्ब की third form है ग्रीव 2nd form हो गई तो EJMR के बाद second form आती ही नहीं है EJMR के बाद first form आती है नहीं तो grow भी नहीं होगा grow भी नहीं होगा first form में SEIS लगा दिया है इस इमर के बाद या तो आई एंजी आएगी आई एंजी किसी option में नहीं दिया गया है तो चर्चत हमें ध्यान देना ही नहीं है third form दिया गया उसे सही कर देना है तो आगे बढ़ जाना है so whatever you buy इसलिए जो कुछ भी आप खरीदते हो is dash formed product वो locally formed होता है या closely formed होता है नियर वाई नियरली लोकल रोड लोकल में बनाया जाता है ना तो locally formed होगा as the death of pollution indulged in forming forming में community of pollution sorry population कहां पॉपुलेशन या common या majority of majority of को मतलब अधिकांस अधिकांस लोग forming करते हैं क्रिसी करते हैं for dash for conservation के लिए क्रिसी करते हैं for sustenance for sustenance का मतलब जीवन निर्वाह के लिए अपने जीवन निर्वाह के लिए maximum लोग जो है वो क्रिसी पर depend हैं तो यह हो जाएगा provision के लिए nutrition posten के लिए posten के लिए नहीं कोई depend रहेगा वो जीवन निर्वाह के लिए टिक है पेट का ही सवाल है सब कुछ पेट भर और रहेगा तो सब कुछ सुझेगा पेट नहीं भर आय तो कुछ नहीं सुझेगा ठीक, sage my taxi driver Karma, we use turmeric convounds, हम घाओ पर क्या लगाते है, हल्दी तो हम चैरे पर भी लगाते है, लेकिन घाओ पर भी लगाते है, ठीक है, weakot तो वहां टर्मरी क्या होता है? टर्मरी जो है वो हल्दी है आलसो टू डाई डाई का मतलब कलर करना क्या कलर करने के लिए बात की जा रही है? तो आए देख लेते हैं, आप्शन तो छिप गया है लेकिन मैं छिपने नहीं दूँगा इसे अटायर, अटायर का मतलब एक विसेस परकार का पोसाक होता है, फैसन को कलर किया जाएगा, एक पोसाक को, विसेस परकार के कवरिंग को, या गवर्मेंट्स को, कपड़ों को, जनरल तरीके से, जनरली जो कपड़े होते हैं, उसे हम गवर्मेंट्स कहते हैं, तो गवर्मेंट इसको color करने के लिए यूज करते हैं तर्मरीक का यूज घाव के लिए भी करते हैं एंड इट एड़ एक्स्टेंबली और कुकिंग हम खाने में जब वो कहना में कुकर में सीटी लगाते हैं दाल में हल्दी और नमक डाल करके तो भी हल्दी का यूज कर लेते हैं इसलिए हल्दी का यूज जरूर करना चाहिए यह खाने में तो वह हल्दी है हल्दी का यूज अपने फेस पे भी करते हैं रूप समारे रूप निखारे वीको टर्मरी कायूर्वधिक क्रीम इस तरीके से हो देखिए आपका लूज चेस्ट भी हो गया आप एक नोट्स जरूर बना लिजेगा नोट्स बनाने से बहुत चीज़ें क्लियर हो जाएंगी धेर सारी चीज़ें आपको मैं बताया हूँ आज तिक है विद का यूज बताया वो विद किसके किसके साथ लगता है यह बताया आपको त है ना कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं कुछ फ्रेजल वर्ब बता दिये थिंग वैक टू बता दिये थिंग एटू बहुत धेर सारी चीज़ें बताएं तो याद कर लीजेगा वीडियो अच्छी लगी हो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक सेर कर देना भाई सेर कर दिया करो धन्यबाद आपको बहुत बहुत वीडियो पूरा देखने के लिए थैंक्यो सो मच